परम सत्कारयोग गुरु प्यारी साध संगत जी, जब भी बाबा जी का सत्संग होता है तो वो पाठी जी को सत्संग में कौन सी बानी लेनी है उसके बारे में बताते हैं। ऐसे ही एक बार बाबा जी ने पाठी जी को अपनी कोठी में बुलाया और उन्हें कहा कि कल सत्संग है, आप इस बानी को सत्संग के लिए तैयार कर लेना। पाठी जी ने कहा कि ठीक है जी। जब पाठी जी घर पर आए तो वो बाबा जी ने जो बानी लेने को कहा था उसके बारे में भूल गए। अब पाठी जी सोचने लगे कि अब मैं क्या करूं, अब मैं सतगुरु के पास दोबारा भी नहीं जा सकता। अगर मैं चल भी जाता हूं तो उन्हें क्या कहूँगा कि मैं बानी भूल गया, बाबा जी क्या सोचेंगे, कहीं वो मेरे से नाराज़ ना हो जाए। फिर पाठी जी बाबा जी को प्रार्थना करते हैं कि बाबा जी कल मेरी लाज रख लेना। उसके बाद पाठी जी अपने सतगुरु की याद में पाठ पर बैठ जाते हैं। अगले दिन सत्संग में जाने से पहले पाठी जी बाबा जी की कोठी में जाते हैं, क्योंकि उन्हें बानी तो याद नहीं होती कि कौन सी बानी लेनी है, इसलिए पाठी जी घर से ऐसे ही कोई भी बानी की बुक उठा ले जाते हैं। जब पाठी जी बाबा जी के सामने पहुंचते हैं तो बाबा जी उन्हें कहते हैं कि आपको याद तो है ना आज कौन सी बानी लेनी है। पाठी जी अंदर ही अंदर से डर रहे थे कि कहीं बाबा जी नाराज़ ना हो जाएं, इस चक्कर में वो बाबा जी को बता नहीं पाए, इसलिए उन्होंने बाबा जी के पूछने पर हाँ में हाँ मिला दिया कि उन्हें बानी के बारे में पता है। इतने में सत्संग का टाइम हो जाता है। पाठी जी बाबा जी के साथ ही सत्संग पंडाल में पहुंच जाते हैं। स्टेज पर जाने से पहले बाबा जी पाठी जी को कहते हैं कि आप इस बानी की बुक निकालो। जब पाठी जी बुक निकालते हैं तो वही बानी की बुक होती है जो बाबा जी ने उन्हें सत्संग में लेने के लिए कहा था। ये देख पाठी जी मन ही मन में सोचने लगते हैं, ये कैसे हुआ, मुझे तो बानी याद ही नहीं थी। फिर बाबा जी कहते हैं कि ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਤੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ये सुनकर पाठी जी की आंखों से आंसू आ जाते हैं और वो बाबा जी को कहते हैं कि आप जैसा सतगुरु पाकर मेरा जीवन सफल हो गया। प्यारी साध संगत जी, हमें इस साखी से ये सीखने को मिलता है, हमें कभी भी अपने कर्म से भागना नहीं चाहिए, कर्म करते रहना चाहिए और बाकी सब अपने सतगुरु पर छोड़ देना चाहिए, क्योंकि उसको सब पता है।
अगर हम अपने सतगुरु पर सब कुछ छोड़ देते हैं तो सतगुरु हर हाल में हमारी लाज जरूर रखते हैं। संगत जी, आपको ये साखी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें जी। और आपसे विनती है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर लें जी, जिससे हमारी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हम हर रोज़ इस चैनल पर बाबा जी की प्यारी प्यारी साखियाँ और बाबा जी के कार्यक्रमों के अपडेट डालते हैं जी।